हेलो गाइस, आज हम इस वर्डप्रेस के मॉड्यूल में देखेंगे कि आप जो मीडिया यूज करते हैं, मीडिया मतलब इमेजेस आपने अपलोड कर दी या कोई पीडीएफ अपलोड कर दी, डॉक अपलोड कर दी, तो उनको आप ऑर्गेनाइज कैसे करेंगे। तो यहाँ पे हम एक प्लगइन यूज करेंगे। देखिए लिखा है real media library. Real media library क्या है, एक प्लगइन है जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, एक फोल्डर बना बना के आप इमेजेस को सेट कर सकते हैं कि मान लो मेरे मेरे पास क्या है, एक स्लाइडर लगाना है और स्लाइडर कहाँ पे लगाना है, होम पेज पे लगाना है। तो मैं क्या करूंगा, एक होम स्लाइडर नाम का फोल्डर बनाऊंगा, उसके अंदर सारी इमेजेस रख लूंगा जो मुझे होम पेज के स्लाइडर पे क्या करनी है, लगानी है। तो इससे मेरे लिए आसानी क्या होगी कि जब मैं स्लाइडर को ऐड करूंगा या कोई प्लगइन यूज करूंगा जिसमें मुझे क्या करना पड़ेगा, इमेजेस को ऐड करना पड़ेगा, तो मैं उस फोल्डर से इमेजेस को क्या कर लूंगा, ले लूंगा। इससे बेनिफिट ये होगा कि आपका फोल्डर एक जस्टिफाई वे में रखा रहेगा और आपके लिए आसान ये होगा कि आप उस फोल्डर के अकॉर्डिंग डेटा क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं। तो अभी के प्रोसेस में हम क्या देखने वाले हैं कि आप फोल्डर को ऑर्गेनाइज कैसे करोगे, और जो हमें मीडिया क्या करता है, प्रोवाइड कराता है। मीडिया डिफॉल्ट सेटिंग होती है वर्डप्रेस की, वहां पे सारी की सारी जो इमेजेस होती हैं, पीडीएफ होती है, वो अपलोड हो जाती है। फिर वो इमेजेस जो पीडीएफ होती हैं, वो जो अपलोड होती हैं, उनको ऑर्गेनाइज फॉर्मेट में कैसे रखना है, फोल्डर वाइज कैसे रखना है, ये आप अपने अकॉर्डिंग क्या कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं। और ये चीजें मैं क्या कराऊंगा, क्लियर कराऊंगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए देखिए हमारी वेबसाइट है, वेबसाइट से तो कोई लेना देना नहीं है उस टॉपिक का, जो भी टॉपिक से का लेना देना है वो आपके डैशबोर्ड से है। तो देखिए यहाँ पे प्लगइन है जो मैंने अभी एक्टिवेट नहीं किया, बस इंस्टॉल करके रख रखा है, रियल Media Library. और मैं यहां से इसको क्या करूंगा, एक्टिवेट करूंगा। देखिए एक्टिवेट करने के बाद क्या करना पड़ेगा, जैसे ये मैंने एक्टिवेट कर दिया, यहाँ पे एक्टिवेट करते ही आपको जाना है मीडिया में। जैसे यहाँ पे मीडिया है, मैं मीडिया में चला गया। अब मीडिया में आप क्या करेंगे, आप बताएंगे कि किसके अकॉर्डिंग इमेजेस को सेट करना है। तो यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे ऑल फाइल्स है, अनऑर्गेनाइज्ड है और मेंस है। देखिए यहाँ पे लिखा है ऑल फाइल्स के अंदर 14 फाइल है और अनऑर्गेनाइज्ड के अंदर 10 है और मेंस के अंदर 4 है। तो मेंस तो मैंने एक बना के रख रखा है, बस आप लोगों को दिखा सकूं कि मेंस पे क्लिक करूंगा तो आपको दिख जाएगा कि मेंस के अंदर ये चार इमेजेस पड़ी हुई हैं। तो ऐसी आप यहाँ पे सेट कर सकते। देखिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, क्लिक करके मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक होम गैलरी नाम का फोल्डर बनाता हूँ। देखिए, और यहाँ पे मैंने होम गैलरी नाम का क्या कर दिया, फोल्डर बना दिया। ये खाली है, देखिए काउंट्स बता ही नहीं रहा। अब इसके अंदर मुझे क्या करना है, तीन इमेजेस रखनी है। तो बहुत सिंपल है, जैसे मैंने बल्क सेलेक्ट पे क्लिक कर दिया और ये ये और ये, जैसे ये तीन इमेज है, मैं इसको ड्रैग करके ले जाके इसके अंदर क्या करूंगा, पास कर दूंगा। देखिए मूव कर दूंगा इसके अंदर, तो ये इसके अंदर चला जाएगा, मगर यहाँ मीडिया में से नहीं हटने वाला। ऑर्गेनाइज किया है आपने, आपने ये कहा है कि होम गैलरी के अंदर ये चला जाए। अब देखिए होम गैलरी के अंदर ये तीन फाइल क्या हो गई, चली गई, तीन इमेजेस चली गई है। ऑल फाइल्स में तो होंगी, मीडिया में तो है ही, मीडिया का ही पार्ट है आपका क्या, होम गैलरी। बस मैंने एक ऑर्गेनाइज फॉर्मेट में कर दिया कि एक फोल्डर बना दिया होम गैलरी का, उसके अंदर इमेजेस क्या हो गई, चली गई। देखिए अब लॉजिक क्या है, लॉजिक ये है कि आप इसको यूज कैसे करेंगे। चलिए ये तो हमने ऑर्गेनाइज कर दिया, आपने क्या कर दिया, सेटिंग कर दिया और ऑर्गेनाइज कर दिया। और ऑर्गेनाइज करने के बाद आप क्या करेंगे, यहां पे जाएंगे, जैसे कोई पेजेस में जाते हैं, जैसे मैं यहाँ पे ऑल पेजेस को ओपन करके होम पेज को एडिट करता हूं, वहां पे मैं आपको दिखाता हूं कैसे यूज हो पाएगा, इसका बेनिफिट क्या है। देखिए।
इसको मैं एडिट करता हूँ यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे आप जाइए और यहाँ पे देखिएगा, क्लिक करता हूँ, यहाँ पे ऑप्शन है गैलरी का, तो मैं यहाँ पे गैलरी पे क्लिक करता हूँ, Media Library में जाता हूँ। अब देखिए Media Library में जाएंगे तो यहाँ पे ये स्ट्रक्चर बना हुआ आ जाएगा। देखिए यहाँ पे बना हुआ आ रहा है और यहाँ पे होम गैलरी है, तो होम गैलरी में जाके आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी आपने होम के लिए बनाया है। देखिए तो इससे बेनिफिट ये हुआ ना कि मुझे ढूंढना नहीं पड़ा, मुझे ये नहीं ढूंढना पड़ा कि कहाँ पे मेरी इमेजेस पड़ी हैं। मैंने पहले से फॉर्मेट बना के रख दिया, एक फोल्डर बना के रख दिया कि उसके अंदर ये तीन इमेजेस हैं, ये मुझे होम गैलरी के अंदर क्या करनी है, यूज करनी है, और आप यहाँ से क्या कर देंगे, पब्लिश कर देंगे। तो ये मेरे लिए बेनिफिट कर रहा है। बेनिफिट ये कर रहा है कि मैं फोल्डर को ऑर्गेनाइज करके रख सकता हूं और जब जरूरत होगी तो अपने अकॉर्डिंग उसको क्या कर सकता हूं, यूज कर सकता हूं। तो अभी आपको क्लियर आ गया होगा कि मैं फोल्डर बनाऊंगा कैसे, फोल्डर के अंदर इमेजेस कैसे ऐड करूंगा और इमेजेस को जब मैं किसी पेज में यूज करता हूं तो कैसे यूज करूंगा उस फोल्डर के अंदर से। ये चीज आपके सामने क्या हो गई होगी, क्लियर हो गई होगी। और जैसे ही आप वेबसाइट को क्या करेंगे, रिफ्रेश करेंगे, तो ये आपको इमेजेस क्या होंगी वहां पे दिख जाएंगी। देखिए ये तीन इमेजेस क्या हो रही है, आ रही है। बस ऑर्गेनाइज करने का बेनिफिट अपने लिए, डेवलपर के लिए, वेबसाइट पे कोई नहीं है। वेबसाइट पे ऐसा नहीं सोचिए कि वेबसाइट तो नॉर्मल वैसे भी आ रही थी, आप मीडिया से भी करेंगे तब भी आएगी। मेन लॉजिक है डेवलपमेंट के हैंड से कितना आसान हो गया, मतलब लॉजिक को मैंने कितना आसान कर दिया, ये अपने लिए समझना क्या है, ज्यादा जरूरी है।